जिस तरह से एम्बुलेंस प्रकरण हैं।
भाई आपके जैसा वो रजिस्ट्रेशन बाराबंकी में कराने की बात कहते हैं, ये गलत बात है, क्योंकि गाड़ी आपके फाइनेंस हुई लखनऊ में, गाड़ी रिलीज हुई लखनऊ में, टेम्परेरी रजिस्ट्रेशन हुआ आपके लखनऊ में, और अब जो रजिस्ट्रेशन होते हैं वो कंपनियां करा के स्वयं देती हैं, ना कि आपके किसी आदमी को ARTO दफ्तर जाने की ज़रूरत पड़ती है। आपके कंपनी ने आपके अलका राय का रजिस्ट्रेशन कराया, उनकी KYC finance company ने देखी, तो कहीं से कोई फर्जीफिकेशन नहीं। और यहाँ जो केस पुलिस ने बनाया है वो टोटली फर्जी है, क्योंकि अलका राय की ID उसमें दिखाई गई है और उस ID पर, वोटर ID पर किसी के हस्ताक्षर नहीं है, जिससे यह साबित होता है कि पुलिस ने यहाँ केस बनाने के लिए आपके अपनी तरफ से फर्जी वोटर ID रखी है। और क्योंकि अगर उनको और कंपनी जो है के नाम आपके वो गाड़ी है, एम्बुलेंस है, और उसके बाद सेकंड ओनर जो है आपके डॉक्टर अलका राय होती हैं, जैसा आपके हर रजिस्ट्रेशन में होता है। और अलका राय की व्यक्तिगत रूप से वो आपके एम्बुलेंस नहीं है, बल्कि एम्बुलेंस जो है आपके उनके संजीवनी हॉस्पिटल मऊ के नाम है। और चूंकि उस समय आपके जिस समय ये एम्बुलेंस रिलीज हुई थी, इन लोगों ने लिया था, तो उस समय पूरे प्रदेश की आपके जितनी भी सरकारी एम्बुलेंस थी उनका रजिस्ट्रेशन बाराबंकी में हुआ था। तो उन लोगों ने, कंपनी वालों ने इनका भी रजिस्ट्रेशन बाराबंकी से करा के उनको आरसी दी थी। और इस पूरे प्रक्रिया में कहीं भी डॉक्टर अलका राय, शेषनाथ राय या mukhtar ansari या किसी आदमी की ज़रूरत ही नहीं थी, क्योंकि कंपनी का अपना सीधा सीधा मामला था और कंपनी ने ये सब कराया। और उसमें वो वोटर आईडी फर्जी देने का यहाँ का मामला ही क्या बनता है? क्यों आदमी आपके फर्जी वोटर आईडी बना के यहाँ से कराएगा? क्या कोई बाराबंकी में सुरखाब के पर लगे हुए थे या कोई विशेष सुविधा थी? उसके अलावा रोपड़ से ये पुलिस वाले जो एम्बुलेंस लाए वो किसकी अनुमति से लाए? कहीं अदालत का किसी भी आदेश नहीं है, कुछ नहीं है। पुलिस गई और एक लावारिस एम्बुलेंस ला के यहाँ कहती है कि ये आपके एम्बुलेंस वहाँ रोपड़ में चल रही थी। क्या इन्होंने कोई वहाँ का मेमो बनाया? क्या वहाँ किसी मजिस्ट्रेट या किसी पुलिस वाले से उन्होंने कोई अनुमति ली है? कोई सरकारी लिखा पढ़ी है? नहीं है। सिर्फ आपके केस बनाने के लिए ये फर्जी मुकदमे पुलिस ने तैयार किया और उसी फर्जी मुकदमे के आधार पर इन्होंने गैंगस्टर किया, क्योंकि mukhtar ansari के साथ जितने लोग भी इसमें नामजद हैं वो बाराबंकी में उनकी कभी कोई गतिविधि नहीं रही है आपराधिक, और mukhtar ansari कभी भी बाराबंकी आए नहीं हैं कि मतलब किसी समारोह में आए हों, कोई आपके सारी चीज़ें, ऐसा कोई भी साक्ष्य नहीं है। तो ये सब सरकार ने परेशान करने के लिए तमाम सारे लाट ऑफ सीरीज मुकदमे इनके ऊपर फर्जी मुकदमे बनाए, जिसकी अगर जांच की जाए तो तमाम सारे पुलिस वाले इसमें अभियुक्त साबित होंगे।